आज का पहला प्रश्न होगा, प्रकाश की किरण गमन करती है। आपके पास चार ऑप्शन मिल जाता है, अगर आपको आंसर आता है तो नीचे कमेंट करके भी आप बता सकते हैं। तो जो प्रकाश की किरण गमन होती है वो सीधी रेखा में होती है, तो आपका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। प्रश्न नंबर दूसरा देखेंगे, प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है। प्रश्न नंबर दूसरे का कांच में, ऑप्शन नंबर आपका इसमें डी राइट होगा। नंबर तीन, मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है? यानी कि जो मिरर लगा होता है गाड़ियों में, मोटर कार में, वो किसका प्रयोग होता है आपको बताना है। प्रश्न नंबर तीसरे का अवतल दर्पण, ऑप्शन नंबर आपका इसमें सी राइट होगा। नंबर चार, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। नंबर चौथे का काल्पनिक, ऑप्शन नंबर आपका इसमें बी राइट होगा, काल्पनिक। नंबर पाँच, प्रकाश के किरणों के समूह को कहते हैं। नंबर पाँच में का किरण पुंज, ऑप्शन नंबर आपका इसमें बी राइट होगा। नंबर सिक्स, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की चाल बढ़ जाएगी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका इसमें ए राइट होगा। नंबर सात, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है। नंबर सातवें का इस्पात में, ऑप्शन नंबर आपका सी राइट होगा। नंबर आठ, विद्युत केतली में पानी गर्म होने का कारण है। नंबर आठवें का संवहन, तो ऑप्शन नंबर आपका इसमें सी राइट हो जाएगा। नंबर नौ, वृक्ष की वृक्षों की आयु किस प्रकार निर्धारित की जाती है? जैसे मनुष्य का एज होता है वैसे वृक्षों की आयु किस प्रकार निर्धारित की जाती है?
वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर। तो ऑप्शन नंबर आपका इसमें सी राइट हो जाएगा। नंबर दस, गति के नियमों का प्रतिपादन किसने किया? Number ten Newton. Option number आपका ए राइट होगा। नंबर ग्यारह, प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य होता है। नंबर ग्यारह, एक क्षार धातु। ऑप्शन नंबर आपका इसमें बी राइट होगा। नंबर बारह, मिर्जा गालिब किस सम्राट के समय में था? नंबर बारह हमें का बहादुर शाह द्वितीय। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट होगा। नंबर तेरह, किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? नंबर तेरह, अवध के नवाब। ऑप्शन नंबर आपका सी राइट होगा। नंबर चौदह, किस टीम ने इंडिया सुपर लीग 2022-2023 का खिताब जीता? नंबर चौदह, A T K Mohun Bagan. Option number आपका डी राइट होगा। नंबर पंद्रह, डायनामाइट की खोज किस वैज्ञानिक ने की? क्वेश्चन नंबर पंद्रह। दोस्तों, अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है, आप रोजाना जीके वीडियो और करंट अफेयर जैसी वीडियो देखना पसंद करते हैं तो Student Group चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। नंबर पंद्रह में क्या बताइए? Alfred Nobel. Option number A आपका राइट हो जाएगा। नंबर सोलह, ऑक्सीजन की खोज किसने की? क्वेश्चन नंबर सोलह, Joseph Priestley. Option number A आपका राइट हो जाएगा। नंबर सत्रह, शहीद दिवस कब मनाया जाता है? नंबर सत्रह, तीस जनवरी को। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट होगा। नंबर अट्ठारह, हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है।
नंबर अठारह, चौदह सितंबर। ऑप्शन नंबर आपका बी राइट हो जाएगा। नंबर उन्नीस, ऊर्जा का सबसे अच्छा सोर्स जो कभी प्रदूषण नहीं फैलाता है। नंबर उन्नीस, सौर ऊर्जा। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट होगा। नंबर बीस, भारतीय संविधान संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई है? नंबर ट्वेंटी, इंग्लैंड से। तो ऑप्शन नंबर आपका इसमें बी राइट होगा। नंबर इक्कीस, प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है किससे? नंबर ट्वेंटी वन, तरंग दैर्ध्य द्वारा। ऑप्शन नंबर आपका इसमें सी राइट होगा। नंबर ट्वेंटी टू, मधुमक्खी के जहर की प्रकृति होती है अम्लीय। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट होगा। Number twenty three, Firoz Shah Kotla stadium कहाँ स्थित है? दिल्ली। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। नंबर ट्वेंटी फोर, टू प्रोटीन को बचाने वाला एंजाइम है। Number twenty four, rennin. Option number आपका सी राइट होगा। नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नोक्त दरों में से कौन सा सतलुज घाटी में पड़ता है? निम्नोक्त दरों में से कौन सा सतलुज घाटी में पड़ता है? सिपकिला। सिपकिला। ऑप्शन नंबर आपका बी राइट होगा, सिपकिला। अगला प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स, विश्व में सर्वाधिक यानी कि विश्व में वार्षिक वर्षा का औसत कितना है? सौ सेमी। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट होगा। नंबर ट्वेंटी सेवन, रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते?
कम आर्द्रता, ऑप्शन नंबर आपका सी राइट होगा। नंबर 28, क्षार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? Number 28 ptyalin, option number A आपका राइट होगा। नंबर 29, भारत की सबसे बड़ी मछली है। सबसे आसान सवाल है इस वीडियो का। चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आता है तो भी, जो भी आंसर आए आपको कमेंट करना ही करना है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नंबर 30, निम्नलिखित प्राइमेटों में आधुनिक मानव का निकटतम संबंधी कौन है? गोरिल्ला, ऑप्शन नंबर आपका डी इसमें राइट होगा। तो दोस्तों आप सभी लोगों ने 30 सवाल में से कितने का आंसर एक्यूरेट सही किया है, आप नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताइए। हमारी मेहनत का फल लाइक के बटन पर आप क्लिक जरूर करें। धन्यवाद।